हेलो दोस्तों आपका एक बार फिर्ट से स्वागत है दोस्तों आप सब बाईयों के प्यार से चैनल बहुत बढ़िया जा रहा है उमीद करता हूँ आप आगे भी ऐसा प्यार दोगे तो चलिए दोस्तों ज्यादा समय ना लेते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं आज का जो वीडियो टॉपिक है वो है कि अगर पैनल बोर्ड में समर्शिवर स्टार्टर में अगर स्टार्टिंग कपैस्टर खराब हो जाए तो क्या होगा दोस्तों यह जो एक एच्पी का या दू एच्पी का पैनल है किसी भी मोटर का पैनल हो एक एच्पी दू एच्पी या तीन एच्पी इसमें अगर स्टार्टिंग के बेस्टर खराब हो गया यहां पर दोस्तों एक बार द्यान रखने लाएका मैं सीसी वैरिंग की बात कर रहा हूं आप पहले देखें यह स्विच सिंगल टाइप होगा अगर जब डबल स्विच होगा डी सी वैरिंग होगी तो यह स्विच ऐसा होगा MARY OS जो सीसी वैरिंग हाँ डी सी वैरिंग डेक्ट वैरिंग होती है कड्रोल वैरिंग और यह सी सी वैरिंग यह देखिए दोस्तों 800 MFT यह स्टार्टिंग कपेस्टर है अगर यह कपेस्टर खराब हो गया तो यह सारा बॉक्स काम करना छोड़ जाएगा मतलब कहने का हमने ग्रीन को पुश्ट किया लेकिन मोटर नहीं चला कुछ भी नहीं हुआ सो दिक्कत कोई और भी हो सकती है लेकिन सबसे पहले तो स्टार्टिंग को बश्टर देखना पड़ेगा इसके लिए आपको क्या करना होगा सबसे पहले तो जो सबसे असान काम है यह MC भी उपर किया और इसको यहां से प्रेस किया यहां से प्रेस किया मोटर चल पड़ी तो सिर्फ दो फोर्ट ही हो सकते हैं अगर चल पड़ी यहां तो कोईल खराब है और यहां कपैस्टर खराब है लेकिन ज्यादा दिक्कत कपैस्टर का होता है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों यह दोनों कपैस्टर की तार पहले यह वाड़ा तार खोल देना और इसको जहां पर मोटर का आर वायर लगा होता है रेड तार यह देखिए जहां पर मोटर का रेड तार लगा होता है वहाँ पर इसको ऐसे टच करके और इदर से आउन करना मोटर चल पड़ेगा और अगर आपका मोटर ऐसे करके सही चल पड़े तो इसको चेंज कर दे यह दोस्तों सिरफ CC वेरिंग की बात कर रहा हूँ DC वेरिंग में इसका फंक्शन ओवर होता है उसमें इसको कोई फरक नहीं पड़ता है उस वेरिंग के बारे में अगले वीडियो में बात करेंगे दोस्तो आपको कुछ लगता है कि इस स्टार्टर का कोई फॉल्ट मेरी समझ से परे है तो आप कॉमेंट करें वीडियो के थुरू तो अमीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पुसान दाएगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद